कुछ चीज़ें अकड़ की वजह से नहीं, बल्कि आत्मसम्मान के लिए छोड़नी पड़ती है। इंसान की इंसानियत उसी वक्त ख़त्म हो जाती है जब उसे दूसरे के दुख में हँसी आने लगती है। दुनिया बहुत भुलक्कड़ है, वह तो बस इतना याद रखती है जितने में उसका स्वार्थ निकलता है। जिसको रिश्ता निभाना होता है ना, वह आपकी हज़ार गलतियाँ भी माफ़ कर देता है। और जिसको नहीं निभाने आता है ना, आपकी एक छोटी सी गलती पर भी साथ छोड़ देता है। जब विश्वास जुड़ता है तब पराये भी अपने हो जाते हैं और जब विश्वास टूटता है तब अपने भी पराये हो जाते हैं। किताब की अहमियत अपनी जगह, जनाब सबको वही याद रहता है जो वक्त और लोग सिखाते हैं। आँखें बंद होने से पहले आँखें खुल जाए तो पूरी ज़िंदगी सुधर जाती है। उम्र कोई भी हो, लेकिन चोट लगने पर मुँह से पहला लफ्ज़ माँ ही निकलता है। अपनी गलती को तुरंत स्वीकार कर लेना और दूसरे की गलतियों को नज़रअंदाज करना सकारात्मक सोच की दिशा में पहला कदम है। भक्ति और भरोसा इतना रखना कि संकट हम पर आए और चिंता भगवान करे। इंसान की पहचान करनी हो तो सूरत से नहीं, चरित्र से करिए, क्योंकि सोना अक्सर लोहे की तिजोरी में रखा जाता है। मन की शांति से बढ़कर इस दुनिया में कोई सबसे बड़ा दौलत नहीं है। ज्ञान के बाद यदि अहंकार का जन्म होता है तो वह ज्ञान जहर के समान होता है, किंतु ज्ञान के बाद यदि नम्रता का जन्म होता है तो वह ज्ञान अमृत जैसा होता है। रिश्ते कभी अपने आप नहीं टूटते हैं, अहंकार, अज्ञान और रवैया उन्हें तोड़ देता है। रोने की वजह ना थी और ना ही हंसने का बहाना था। क्यों हो गए हम इतने बड़े, इससे अच्छा तो वह बचपन का ज़माना था।